हाय दोस्तों, आज मैं बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाऊँगी, वो भी गेहूँ के आटा से। ये रेसिपी खाने में ऐसा तरीका से बनाएँगे कि ये खाने में एकदम से मुलायम भी हो और खस्ता भी हो। तो ये होली पे आप इस गेहूँ के आटे से रेसिपी को बनाकर पहले से रख सकते हैं, अपने मेहमानों को खिला सकते हैं। तो मैं इसे बनाने के लिए मैं अपने किचन में आ चुकी हूँ और हम दो कटोरी, जिस कटोरी से हम नाप रहे हैं ना, इससे हम दो कटोरी नाप कर गेहूँ के आटा ले लिए हैं। ये रेसिपी आप मैदा से भी बना सकते हैं, पर मैं अपने किचन में मैदा नहीं रखती हूँ। मैदा का रेसिपी बहुत कम बनाती हूँ, क्योंकि मैदा खाना अच्छा नहीं होता है। अगर आपको पसंद हो तो आप मैदा के बना सकते हैं। तो हम दो कटोरी आटा ले लिए हैं, करीब एक पाव के जितना। और हम उसी कटोरी से नाप कर एक कटोरी चीनी लिए थे, उस चीनी को हम ग्राइंड कर लिए हैं। ये थोड़ा सा मीठा ही चलता है तो इसलिए हम एक कटोरी चीनी ले लिए हैं और हम इसमें चार चम्मच देसी घी मिलाएँगे मोयन के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये उसमें दो चम्मच हम सूजी डाल देंगे। सूजी बहुत ही बढ़िया इसमें क्रिस्पी टेस्ट देगा और देखने में भी दानादार दिखेगा। और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच सौंफ। सौंफ दाना से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और फ्लेवर आता है। और आधा चम्मच हम डाल देंगे छोटी इलायची कूट कर हम रखे हैं, उसे डाल देंगे। और सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से हथेली में मसल मसल कर इसे मिलाएँगे। इसका मोइन एकदम अच्छे से होना चाहिए। और इसे जब मोइन मिल जाएगा अच्छी तरीके से तो हम इसे में लड्डू हाथ में बनाएँगे ना तो एकदम बढ़िया से बन जाएगा। और थोड़ा उछालेंगे तो तीन चार राउंड उछालने के बाद ही जाके वो टूटेगा। तो इसका मतलब मेरा ये जो गेहूँ के आटे में हम मोइन डाले हैं, ये एकदम से परफेक्ट है। और हम पिसी हुई चीनी एक कटोरी डाल देंगे। एक कटोरी हम खड़ा चीनी लिए थे, पर उसे पीसे हैं ना तो उसमें से दो चम्मच चीनी मुझे ज़्यादा लग रहा था तो निकाल दिए हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो आप पूरे चीनी को यूज़ कर सकते हैं। तो आप मेज़रमेंट के लिए कोई भी कटोरी या गिलास रख सकते हैं, आपको तौल कर डालने की ज़रूरत नहीं होती है। और हम इसमें तीन से चार चम्मच डाल देंगे गड़ी का बुरादा। गड़ी के बुरादा इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है। अगर आप इसमें और एक्स्ट्रा ड्राई फ्रूट डालना चाहते हो तो इसमें आप इसका दरदरा पीस कर पाउडर बनाकर डाल सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसे गर्म पानी से बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट डो लगाएँगे। बहुत ज़्यादा हार्ड ना होना होना चाहिए और ना ही एकदम से मुलायम होना चाहिए। अब आप समझिए कि आप रोटी बनाते हैं ना तो रोटी भी लोग बहुत तरीके के आटे से बनाते हैं। बहुत लोग होते हैं कि एकदम गीला आटा पसंद करते हैं, बहुत लोग टाइट आटा के, पर वैसा नहीं होना चाहिए। एकदम से मुलायम और ये सॉफ्ट डो होना चाहिए, एकदम अच्छा होना चाहिए, मीडियम जैसे। ये देखिए मेरा आटा एकदम बढ़िया से लग चुका है। अब हम इसे एक कटोरी में दो, एक चम्मच हम डालेंगे इसमें देसी घी और दो चम्मच ले लेंगे इसमें रिफाइन ऑयल। अगर आप रिफाइन ऑयल खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप देसी घी के मात्रा बढ़ा सकते हैं। पर हम कढ़ाई में पहले से रखे हैं रिफाइन ऑयल, वो मेरा साफ करके हम कढ़ाई रख दिए थे थोड़ा सा पहले से ही, तो उसमें से हम दो चम्मच ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा मैदा। मैदा का यूज हम कम करते हैं, अपने किचन में रखते ही नहीं है। बहुत दिनों से ये थोड़ा सा मैदा पड़ा हुआ था, फ्रेश था, तो हम एक चम्मच इसमें मैदा डाल देंगे भर के। अगर थोड़ा थोड़ा निकाल रहे हैं तो थोड़ा सा कुल मिलाकर एक चम्मच मैदा डालेंगे और ये बहुत ही बढ़िया इसका घोल तैयार करेंगे। और इसमें स्लरी ज़रूरी है, काहे कि हम इस इस जो रेसिपी है ना, इसमें हम एकदम अलग इसका शेप देने वाले हैं। बहुत ही यूनिक है और बहुत ही मज़ेदार है, तो इसलिए इसमें स्लरी बनाना ज़रूरी है। आप चाहें तो इसे मीठी पूड़ी के जैसे बेल कर बना सकते हैं, पर हम इसे एकदम अलग तरीके से बनाएंगे ताकि देखने में भी सुंदर लगे, खाने में भी बहुत अच्छा टेस्ट भी दे और मुलायम भी लगे और खस्ता भी रहे। तो इसलिए हम इस तरीके से बना रहे हैं। ये तरीका आपको इस होली पे बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। आप चाहें तो एक हफ्ता पहले इसे बनाकर रख सकते हैं और आप अपने मेहमान को खिला सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार था ये। और हम एक लोई ले लेंगे और उसे रोटी के जैसे बेल लेंगे, जैसे आप अपने घर में रोटी बनाते हैं ना, ना ही एकदम पतला और ना ही एकदम मोटा। तो उसमें हम स्लरी अच्छे से लगा देंगे बढ़िया से और इसे बहुत अच्छे से रोल कर देंगे। और जो लास्ट वाला जो रोल चिपका है ना, उसे हाथों से थोड़ा थोड़ा चिपका देंगे और दोनों साइड के किनारे पतला होता है उसे हम निकाल देंगे और छोटे छोटे पीस में इसे कट कर लेंगे। आप खुद देखेंगे आगे आपको पता चल जाएगा कितना बढ़िया ये इसका शेप आया था। बनाने के बाद तो लोग हमसे कई लोग पूछ रहे थे कि किस तरीके से बनाए हैं। तो ये देखिए, सभी आटे को हम इसी तरीके से बना लिए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर दिख रहा था, एकदम यूनिक दिख रहा था, लग ही नहीं रहा था कि ये, ये मीठी पूड़ी के जैसे हम बना रहे हैं, पर वैसे नहीं था, एकदम बिल्कुल अलग था, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। अब हम कढ़ाई गैस पे चढ़ा दिए हैं। आ, इसमें हम पहले से थोड़ा सा रिफाइन ऑयल डाले हैं। ये मेरा रिफाइन ऑयल बहुत ही अच्छे कंपनी का है, आप जो भी आपके पास हो आप उसमें डाल सकते हैं। आप इसमें थोड़ा देसी घी भी डाल दे तो इससे भी अच्छा आएगा। तो अब हम तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें सारे जो टिक्की बना करके रखे हैं ना उसे डाल देंगे। और हाँ, आप इसे क्या नाम रख सकते हैं, क्या नाम दे सकते हैं, आप इस अपने घर किस तरीके से बनाते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस होली पे आप कैसे बनाते हैं कमेंट में बताइएगा, मुझे भी कुछ आइडिया मिले।
और ये सारे टिक्की को हम इसे उलट, उलटते पुलटते हुए स्लो आँच पे, एकदम से स्लो भी ना हो, मीडियम हो, और उस पर हम अच्छे से इसे एकदम ब्राउन होने तक तल लेंगे कि अंदर तक अच्छे से मुलायम भी हो जाए और क्रिस्प भी लगे। और जो हम इसमें सूजी डाले हैं ना, हम आटे को रेस्ट पे नहीं रखे हैं, तुरंत हमें आटा गूंथना है और तुरंत बनाना है। इससे क्या होता है ना, सूजी दाना दाना जैसे दिखता है ना इसमें तो वो बहुत अच्छा दिखने में भी लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो ये देखिए, ये एकदम बढ़िया से तल चुका है, उलटते पुलटते हुए तल लिए हैं और तल कर हम इसे अब निकाल लेंगे टिश्यू पेपर पे। टिश्यू पेपर पे निकालने से एक फ़ायदा ये होता है कि इसमें एक्स्ट्रा ऑयल जो होता है वो सोख लेता है तो परफेक्ट रहता है। ये एकदम हेल्दी भी है क्योंकि हम गेहूँ के आटे से बनाए हैं और इसमें हम जो भी सामान डाले हैं ना, अच्छे क्वालिटी के डाले हैं, तो इसलिए ये बहुत ही परफेक्ट है। इसी तरीके से जितना भी हम बनाए हैं उसे हम एक एक करके तल लेंगे। तो अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगता है तो please like, share and comment ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और इस होली पे आप इसे ज़रूर बनाइएगा, तभी जाके आपको समझ में आएगा, बहुत ही परफेक्ट था। तो अब हम आपको तोड़ के दिखा देते हैं, ये अंदर से एकदम मुलायम था, कोई भी इसे आराम से इजी से खा सकता है और खस्ता भी है। तो आप इसे ना ही खस्ता बोल सकते हैं और ना ही नमक पारे बोल सकते हैं, आप जो भी इसे नाम दे सकते हैं, मुझे अच्छा लगेगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा क्या आप इसे बुला सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट ये गेहूं के आटे से रेसिपी बनकर के रेडी हुआ था और इस होली पे आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। बाय दोस्तों।